नई वीडियोज देखने के लिए शिमारू चानल को सब्सक्राइब करें। झाल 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 हाई झाल और गुर्णा कर सकत्रमाइन कि जारेषाना प्राइब दुरित नहीं जारे रड़ हैं कि झाल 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 पार्म ब्लास्ट टेररिस्ट गवर्मेंट क्या कर रही है पापोजिशन पाटी सी एम की इश्तिफे की मांग कर रही है ये सब कुछ पढ़ा आपने मिस्टर सुद्धर्शन सिना जी मुख्य मंत्री साहिबा बगर अब तक किसी भी टेररिस्ट ग्रूब ने टेररिस्ट नफरत है मुझे शब्ष सिना साहिब आप भी पाटी लीडर है आपको भी जवाब देना होगा इन सब सवालों का हलो कमिशनर साहब अब आप ये मत कहिए कि आप अब तक नाकाम्याब है क्योंकि ये शब्ध हमारी डिक्शिनरी में नहीं है अगर आपने आठ घंटों में ये केस सॉल्व नहीं किया तो आप अच्छी तरह से जानते हैं कि आपके डिपार्टमेंट को कितना नुक्सान हो सकता है अकल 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 तुम्हारे चारो भाई जो इस देश में आतंग भैलाने कहे थे पकड़ी कहे तुमने मुझे बुरी ख़बर सुनाने की हिरूत की और सोचा क्या काल खुश हो जाएगा तुम नहीं जानते कि मुझे मेरे भाई अपनी जन से भी जादा प्यारे है बरबाद कर दूँगा इस देश को उसे मेरे भाई चाहिए पाल चीप मिनिस्टर गाईती देवी का हुकम है उन चारों को रिया न किया जाए और फासी के तक पर पहुचाने की कासम कही होस्तर तो फिर ठूंडो किसी को जो बिकाओ हो प्यारों किसी का जाए प्यारों किसी दुछान चाहिए तो रिकाओ प्याओ जो प्यारों किसी का जाए लेगस्तान जैसी खामोशी यह बासुरी की आवाज कैसी? खबराओ मत, चलो जो डर गया, वो मर गया यह, बासुरी तूबे जाना था सुनी? हाँ यह, सुन, पुलीश चोगी में तला किसमें लगा है? कुछ पूछा? हाँ यह भेरोव सिंग्ग भेरोव सिंग्ग? भेरोव सिंग्ग कौन? क्या साथ, बिना पढ़े लेके ही ठानेदार बन गए? भेरोव सिंग्ग की कहानी तो स्कूल में हम बच्चों को पढ़ाते हैं और फिल्म वाले भी आये थे उस पर पिक्चर बनाने मैं आ गया हूं उसकी पिल्म का आखरी सीन लिखने कहा है तुम्हार ये भेरोव सिंग्ग? वो सबको नहीं दिखता पर उसे सब दिखता है मज़ा आ गया थानेदार, मज़ा आ गया तेरी पिस्टोल की नली बिल्कुल सीथी है तेरा निशाना बिल्कुल सदा है भैरोव सिंग्ग तुम ये और डिर्व सिंग्ग भैरोव सिंग्ग को देखने से तेरी यहां के जिल जाएगी ठानेदार या फिर काला चश्मा लगा कर लाठी लेकर वापस जाना है ये ले भैरोव सिंग्ग तेरे निशाने बाजी वफिदा है ये ले नजाना वतोर और उल्टे पैर्टु क्राउस से वापस चले जाएगा चार तौफे मुझे भी पहुचाने भैरोव सिंग्ग के पास कि अदेजल कर दोट देखे लिया तेरा सर के सानेदार अब थोड़ी कसरत हो जाया है प्रोज बन्स प्रोचर झाल परन मेल सक्कूरार का जां cit जाय हुआ हैं, आपका स्वागत है स्वागत, और तुम यहां का मुक्या था निदर सहब यालि तुम सब भहर TRAV सींग से मिले हुए हो काई भहर है? यह तु बोला है बड़ा भोला है, मेरा बेटा भोला है भोला? हाँ थानेदार साब, हम तो आपकी तिलेरी और इमानदारी परक्रहत है क्या है ये सब? ये सब इसलिए कि स्वर्ग जैसे गावा में भोला किसे डरपो, क्या बेईबान थानेदार को कैसे आने देता? अब हमें इत्मनान है, कि आपकी सरपरस्ती पर गाउं की इफाज़त साही होगी याली बोला, तुमने ये सब हमें जानचने करी किया है? थानेदार साब, गाउं के लिए तुम अपनी जान पी दे सकते हैं बोला के जिसमा पे चोट सिर्फ दिल पर लग सकती है, और कहीं नहीं आये थानेदार साब, थाने की जिम्मेदारी समभालिये बोला थानेदार की? ये! थानेदार की? ये! बोला की? ये! बोला की? ये! अपने घर जाईए, चलिए इस पर तो ताला है, ताला ही तो है न, ये लिजिए, आये थाने घर साब, आये, आये, मेनका, अंदर आजाओ, मेनका, नमस्य जी, आप रुखें, मैं अभी आया, उनकी भीवी है, अच्छा, मेनका जी, हम आपका स्वागत करते हैं, ये क्यो हो रहा है, प्रिकर मत कीजिए, आपको इसके आदिप पढ़ जाएगी, क्या हुआ, कुछ ही थाने साब, हम तो इसके चलने की बात कर रहे थे, तेरी ये हिम्मत तो मेरी बीबी को हाट माता है, आप भी इसके चलने पर काम तमाम करता हूँ, रुकिये थाने साब, मेरी बात तो सुलिए, भोला की कोई गल्ती नहीं, वो बही कुसर है, उसे छोड़ दिए, क्या इस गाउमे और तो पर बुरी नजर डाना कुसूर नहीं माना जाता, भोला की आख कोई कसूर नहीं है, थाने दर साब, हमारी में जाने क्या हो जाता है, उसे खुद पता नहीं चलता, और उसके आख खुद चल जाती है, खुद चल जाती है, हाँ, आपको यकिन नहीं होता, तो कल सारा गाउ आपको सबूत देगा भहिया, दूच के त्योहार पर, अगर ऐसी बात है, तो आप इसका इलाज क्यों नहीं करवाते हैं, कितने वही दाए कि मों को दिखाया कोई फाइदा नहीं, नजाने भोला कि यहीं का को क्या हुआ, किसी डॉक्टर को क्यों नहीं दिखाते हैं, इस गहाँ खेड़ में डॉक्टर कहां से आएगा, हाँ, भोला कि इस बिमारी की जाच परताल मैं करूगी, मुख्या साब आप परिशान क्यों हो रहे हैं, बैठ जाईए, जैने डॉक्टर ने इसी क्या बिमारी बता दिया है, अगर बिमारी बताईगी तो इलाज भी तो बताईगी, आप परिशान क्यों हो रहे हो, दो मिनि काथ सब्सक्राइब क legislator को अगर पूला का को बहुत है तो क्भोडा को सब्सक्राइब लेचा करना पड़ेगा शायद आपडेशन भी करना पड़े यारे की चीर फाड मेरे भोला के साथ पहीं नहीं है डॉक्टर नीची नहीं शायद आख का ओपरेशन करना पड़ा है यारे के मार पे देखिए अभी कुछ नहीं कह सकते सरका भी ऑपरेशन हो सकता है शाद चेहरे की किसी नस्व में गड़बड हो पहले वज़े भी तो ढू अकाएक जुडवा भई है मैंने अपसे जूट बोला और ये जूट मैं भोला से और गावरों से 24 साल से बोल रहा हूं भोला मेरी संतान नहीं है मेरी शादी के साथ साल तक जब मेरी कोई संतान नोई तो मेरी शहर जाकर आनाथाश्रम से बच्चा गोद लेली की सोची और जब तक मैं अनाथाश्रम पहुंचा तो मैंने डिखा एक आदमी दो बच्चों को अनाथाश्रम के बाहर रख रहा था मैंने जब उससे अपनी इच्छा जाहिर की तो उसने मुझे दोनों बच्चों को लेने के लिए कहा क्योंकि वो जुडवा थे दिखने में जुडवा नहीं लग रहे थे, दोनों में से भोला नादार लगा, दो बच्चों को गोद लेना मेरे बस में नहीं था, उन दोनों में से मैंने भोला को चुना और उसे अपने साथ ले आया, मुझे लगता है, वो बच्चा जो मैं वहाँ छोड़ा आया था, वो भोला का ही चुर्वा भ मिर भाई लाईन मार ले बाबा लाईन मार ले लाईन मार ले बाबा लाईन मार ले तुझको जो पसंद हो उस पे दिल्य हार ले चार दिन की है जिन्दगानी मस चानी हाई ये जवानी हा दिवानी इस प्यार में गुजार ले लाईन मार ले बाबा लाईन मार ले लाईन लाईन मार ले बाबा लाईन मार ले तुझको जो पसंद हो उस पे दिल हार ले चार दिन की है दिन्दगानी मसितानी ये जवानी है दिवानी इस से प्यार में गुजार ले लाइन मार ले रे बाबा लाइन मार ले बस में बस में रेन में रिक्षाम में कार में क्लब, सिनेमा, होटल पी आवार में कली में महले में चाप में बाजार में स्पूल में ठालेज में शादी ते आवार में जिसको जहां मौका मिले और जिसको जहां मौका मिले मारे वही लाइन हो जो प्लिया तो कहें you are mine चार दिन की है जिंदर गानी मस्य तानी एच्छा वानी हा तिवानी इससे प्यार में गुजार ले दाइ बाब लेरे याब कर दोदे पब में विसको में आफिस में पार्क में खुली सड़क पे हर इक दुठार में पूढे जवान यहां लाइन सभी मारते फैशन है अब यह सारे हिंदुस्तान में हर जग लाइन का हर जग लाइन का ही चक्कर है यारो तरो नहीं दुनिया उसे खुल के लाइन मारो लाइन मार ले लाइन मार ले बबा लाइन मार ले लाइन मार ले बबा लाइन अंदर आना नाने को आदत नहीं है मुझे नाने की अाधाब करीम बाई आप मुझे सिर्फ टायर के पैसे दे रहें अरे ने भाय पूरे गाड़ी के पैसे दे रहा हूं तेरे को देख अपने फिक्स प्राइस इंडियन गाड़ी दस हजार इंपोर्टेट गाड़ी पंद राजर खल ला है मुन्ना भाई सही कहता है कहता है करीम भाई एक ही लाठी से घोड़े और गधे को आप देता है तोन मुन्ना भाई वही जिसने आज रात को मुझे क्लब में बुलाए है पटा मुन्ना भाई क्या कहता है कि सानी तेरा वक्त कोई नहीं जानता तुझ जैसे हीरे को सिर्फ मैं पैचान सकता हूं मतलब तू उसके साथ दंदा करेगा अब मुन्ना भाई आज रात को अपन से डील कर रहा है चलो करीम भाई कहा सुना माफ पता नहीं इस जनम में कभी मुलाकात होगी या नहीं लेकिन अईसानी बात करने का बैठ जातू यह ले यह दस और यह दस बीस हजार कुछ हो जातू अबस सवाना तो तू है तो तो ने कोई घर नहीं तो मेरे तो और यह सब पहर विगता दर ने देंगता तू नहीं चुप यह दूना नहीं देता तू में भायों की क्या हो हमेशा जगरते रहते हो भायों के रिश्टा है जो जीता वो ही सिकंदर और जो हारा वो ही बंदर खुद आफिस नई क्लाब कल फिराओंगा ये रहे रहा आजे कुछ दे दे सेट बाबा गंटे भर पहले अपन सेट था अब सब खलाज ये अईसा है अंदर एसा हुआ शब होता है जब भार नहीं होता लड़कियां शराद कुछ देगा क्या साब देंग बाबा पिलाल जो तेरी हालेत्य अपन से अच्छी है अपन राजा की तरह जीता है और फकीर की निम्स होता है इन जेवों में घंटे बर पहले हजारों रुपे थे अब जीरो देखले जो मिला वो तेरा यार साब बिंदास हाथ डाल दे यार और आज माले अपने नसीब को देखना देखना क्या साब अपने का फिर की लेता है अपने नहीं मंगता है अपने मज़ा कर दा रहा है अब दूसरी जेब में देख नहीं मंगता है साब ये सो रुपे का नोटे साब अरे बुलाला बाबा पहली बार अगर भटी मिली तो दुबारा ट्रैकर मिले अब आपका क्या होगा साब देख अपन किसी का कोई कर्ज कोई ऐसा नहीं रखता है प्यास लगी तो कुवाँ खुदता है हर बार अलग अलग टेस्ट का पानी पीता है होग सुखे तो नजरों के सामने कुवाँ खुद बखुद आ जाता है चल तुझा कुझली बन कर आताओ झार क्या तो झाम्स व्यास प्यास झाल अ ऑस्ति उन्धी टुद व्यां आप खुद लेच्ञ अ। झाल झाल बच गया, इंस्पेक्टर साब, मेरी जान खतर में है, मुझे सस्तुरा ले चलो, प्लीज बाई साब, आप बता सकते हैं, बता किदर है, आप पास में है, लफ्ट लेके सामने बगल में है, शुक्री नमस्ते भाई साब, भाई साब, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं, मदद चाहिए तो बड़े कलेक्टर के बाद जाने का, अपने पास वक्ट का बहुत मारा मारी है, इमार्ट रखने से पहले अपना डिमांड सुनने का, लड़की को गोट लेना है तो 25,000 रुपया, लड़की बाहर आने का, सिखने चर मारने का, और फूटने का, क्या हमारे गाउं में किसी की मुझ की तरफ पैर रखना पत्तमीज ही क्यलाता है तुगाउं से मेरे को यहां तमीज सिखाने को आया क्या हम अपने भाई की तलाश में आया हमें आपकी पुरानी फाल में से कुछ जानकारी चाहिए के टेल छूटके जाब 15-20 दिन के बाद यहां आने का पता लगाने का चोबीस सार पहले भाई पी चड़ गए अब हमसे 20 दिन नहीं रहा जाएगा पीस मिनिट में दूटके दीजिए ना कि टेबल के उस तरफ से आपकी आवाज में बेकारी उच्छा सुर लग रहा था अब बताएए आप क्या बोल रहे थे इस बार अगर गले से सही सुर नहीं निकला तो मैं आपकी हलक की ट्यूनिंग कर दूँगा ए भाई तुम तो मुझे केंद बना कर खेल रहे हो मेरे भाब बता बता तुझे क्या पूछना है मैं दस में से जादा नहीं लगाऊंगा क्या आज से 24 साल पहले एक बच्चा आपके यह आया था आप और वो बच्चा सिर्फ देर दिन का था हाँ याद है आपको पूछता वो राम चंदर जी ने भी क्या बनवास कहता होगा क्या अब थो बहुत बड़े हो गए होगे न वह आप बड़े हो गए होगे जाते जाते अनात हाश्रम का गल्ला ऐसे साफ करके गया जैसे बिल्ली दूद का प्याला साफ करती है अरे मंदिर में रखके चिल्डर भी उठागे लेके गया एक अपते ताहीं मेरे को बीड़ी पीने को पैसा नहीं था क्या आजकल कहा होंगे वो वो आजकल पुलिस कि वो चौबिस घंटे की ड्यूटी बन चुके हैं इस शहर के नामिक टपोरियों में नाम है उनका अगर उसे ढूना है तो किसी हावालात की खाक छानो अरे हो सकता है किसी कालकोठी में वो समाधी लगा कर बैठे हो ऐ शनी तेरे को मिलने के लिए भाई लिवां का एक भाई आयल है आप ए अहले कल आप एक आलिया चल तो भी बार कालिया, शिकर मत कर, आपन है ना बार, हाँ, तेख, बहुत अच्छा चल रहा है, ठीक है, इक्स्पेक्टर साब, मेरा बाई कहा है, शायद दो दिन की जेल की हवा ने उसे बदल दिया है, वो रहा तेरा बाई, काली जैकेड वाला, बाई, बाई, कैसे हो मेरे भाई, भाई, मेरे बिच्ड़े भाई, बिच्ड़ा भाई, हाँ, तो मेरा जुरुआ भाई है, जुरुआ भाई, हाँ, मैं तुझे लेने आया हूँ, आ, अच्छी बात, मेरे बाई, तो फिकर मत कर मेरे भाई, तेरे हर जुर्मानी की कीमत मैं अदा करूँगा, और भी है मेरे पास, भाई, अरे कमाल है, वोई बाल, वोई आख, वोई सुरत, वोई बॉड़ी, ऐसा लग रहा है कि मैं आईने में देख रहा हूँ, और कुछ, राइट का तुम उप्छान गया पहचान लिया अरे तुमी ओ माता पिता तुमी ओ तुमी ओ बंदू सका तुमी ओ लेके मुझे यहां से निकाल दो भाई यार तेरे पैसो ने तो कमाल कर गया तराम ओव या उल्लार एक बीडी देना यह देख अंदर गास भी डालते बाहर बीडी पलात अरे कुछ भी बोलो या मामला सही जमाया तुने एकदम फिट लेकर अब बता कोने बे तुम्हारे भाई देख ज्यादा लंबी मत खीच जो रेकोर्ड तुने ठाने में बजाया था ना एकदम सही था लेकर अब बता किस ने भेजा तुझे करीम भाई ने यूसुप भाई एक पीटर ने जुड़े भाई है हम आपके जुड़े भाई है आप हुमारे जुड़े भाई है अरी बाई है अरे अधेटर में ना तो राम और शाम ना سीपा जाङरी तकरी आरे बहतर है कि अब प्लांजान के चकर में है किया आपनेगे आजाद पंचिyes आपना ना कोई उपर ना कोई नीचे ना कोई डाय ना कोई बाय ना कोई आगे ना कोई पीछे ना कोई उपर ना कोई नीचे ना कोई मामा ना कोई मामे ना कोई जाचे ना कोई दीदी ना कोई दा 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 चलता ही क्या तूट चुमा क्राब हेगे तेरा भाग जा यहा से फिर आक्यो मारा आक्यो मारा आई आक्यो मारी अबै आक्यो मारा तेरी तो मै अप Peng बाई मेरा जुणा भाई कहा दा तू मेरा जुणा भाई असली भाई तुम्हारी पसंद का कुछ रहतो नहीं गया ना तुझ जैसा मन पसंद भाई मिल गया और क्या चाहिए तुखा न पोजन हमारे लिए पेट की पूजा होती है एक तपस्या जैसी पिर्यानी में कंकर लुकर गर लुकर इई भाई भाई थे तुम्हाँ क्यों बेर खजुए मेरे को माता है क्या ह टेकिए हम वां आप ओहा बगां टार एखफ़ा च्रित पार कि है ऑर शence पर्मा ब 수ाश्ड डान है साला इसके पास गोले भी हैं और डोले भी है इसका इस्तमाल किया जाए अब कहान खोल कर सुन ले मुझसे पंगा लेने का मतलब मेरे पूरे खांदान से पंगा लेने का मेरे भाई से पंगा लेने का समझा क्या हो अब आए यह कमीरे साले आपका पैसे वालों बक्सा लेकर भाग रहे थे भाई भाक्सा ही ले जा रहे थे ना तक्दीर तो नहीं ले जा रहे थे लेकिन अगर तुम्हें कुछ हो जाता ना तो हम कंगाल हो जाते हैं चलो चलो क्या हो भाई यह क्यों रो रहे सारा खांदा नहीं कुछ ऐसा है इसका बाप सलग खचड़ था और यह गढ़ा निकला जो कुछ भी बोला है मेरे बाप को बोला है आवाज मत बदल आवाज मत बदल याद कर साले क्यों रो रहा था यादा है विचारा मेरा दोस्त है पहले लोगों को पैसे उधार देता है जब वापिस लेने जाता है तो लोग इसे अंगठा दिखा देते हैं अब आए क्या लोग इनके पैसे नहीं लोटा रहे अरे मना किया था यार कितने बार मना किया पांच बार मना किया था कि दयावान बन मगर लोगों को देख कर दयाकर सुख गई साले मैं तो बिना पैसे लिए तुझे मारता हूं लोग तो तेरा पैसा खाकर तुझे ही मारता है और फिर कहता है शनी मेरा पैसा वसुल कर ठक कर गईगा कौन है वो जो आपका पैसा नहीं लोटा रहा है मुझे वापने जब मेरा भाई सवाल करता है क्या विरवाई जब मेरा भाई सवाल करता है तो जवाब दे बता किसी सामने तुर और तेरा सालवा पाप स्वाफ भीक मांगता था कि अधिक जाओ तेरी वसीली करने सवराठ होटल ओ नई यह यह कापी है पूर्ट सवराठ भाई होटल सवराठ भाई होटल सवराठ कि अार्ट सवराठ भाई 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 है जह भाईए है जुश्ट भाई कि अवट भाई बाच्छ बाच्छ हाई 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 मेरे बैक दे हातब हाई क्या दुनाइए है क्या और लिम्ट में वायुट daar नहीं है फोड़ा उसको दय देदै है .. उसको दे दो नहीं prof खाल दूझ आपड़ा ए लॉत दूझ दूझ कर दूझ है डूझ कर थिर दो कि अहें जब भी जाण हरे और कितने कतल की सुपारी यृए भाजरी के नहीं जाने की लाया हूं कि अंधाया जान लेने वाला जान बचाने की बात करने लगा घसाई अगर बक्रे पालेगा तुब काटेगा हाँ आहाहाहा क्या क्या ना मैं चाए सुधर शिना सुधर्शन सिना अच्छा हो तुम यहांगे अच्छा हुआ क्या बात है बड़े खुश लग रहे हो खुश खबरी बाटने के लिए बुलाया है या बख्षे लाओ कितने रूप है और भी है मंत्री कितने कितने इतने है कि गिंटे गिंटे उंगर बिजाएगी काम चार अतंगवादी बंब लास्ट किया था जेल में है आकाल के भाई है आकाल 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 वो शक्ति है जो किसी भी देश में कुछ भी कर सकता है हाँ उसको उसके चार भाई चाहिए और वो काम सिर्फ तुम कर सकते हैं सुदर्शन से ना गाहितरी देवी ने कसम खाई है कि उन चार आतंगवादियों को वो मौत की सजा दिलवाएगी और तुम गाहितरी देवी के पारिटे के मंतरी हो और तुम्हें राजनेती समझाना मेरे लिए मुर्खता है समझ गहने तुम जबार गाहितरी देवी कोई हलवा नहीं है कि जब जी चाहा खालिया उसे पटाना लोहे के चने चाबाना है देखो देखो सुदर्शन से ना ये पुरा बक्सा तुम्हारा है अब इस तुम हलवा समझ कर खालो या लोहे के चने ये काम तो तुम्ही को करना है वरना मज़ो तु सिर्फ एक ही रास्ता मालूम है मौट भाई सेर्फ मौट दे सकता है अगर तुम उस गौरी को यानि के गाहितरी देवी को मौट दे दो तुम चीफ मिनिस्टर बन जाओगे सुदर्शन से ना फिर कितना असान है तुम्हें उन्चारा तंगवादियों को छोड़ना भाई वा जबार तुम्हारा भाई तो हमारी तरह काफी समझदार है बहुत समझदार जबार भाई बोलो जाने एक बुरी खबर है क्या होटल समराट को सर जोनर्स के दू आदमी लूटके ले गए और सारा कलेक्शन वो ले गए है सर जोनर्स के दू आदमी एए बाप देख देख आज तेरा पोड़ो में अपन यह हार चड़ाया है जंदा काई को हैं मलम क्या एए वह इसलिए के आज जब वो तेरा जब बारवाला बदला शुरू कर दिया है आदा बदलने लिए तेरा दो आदमी रगा तेरा वास्ते समझा क्या अच्छा आदमी है तेरा साला आदा काम बज़ा डारा है आज से तेरा आथमा को शांती मिलेगा, अच्छा लगेगा तेरे को, समझाए न यह ने दो, क्या अज़ाय ख़ीक हो गया यह यह तेरा यंदूद यहला शकन काई को हो गया यंदूद तेरे पीछे ख़ड़ा है तेरे पीछे कैसे हैे, कैसा है तुम वो दो आदमी कोने जिसे तू सम्राड ले गया था कोई जो दो आदमी सर्जोन केरा काम करता है साला कोई आदमी ने तक पने चाहर चाथ आप तू ऐसे नहीं मानेगा सर्जोन मर गया सारा अजय कोई आप अजय कोई अजय कोई अजय कोई अजय कोई वाह यह तो आपने कमाल कर दियां भाई भाई शहर में लड़किया भी डाकू होती है हाथ में पिस्टोल लेकर घड़ी थी शाहिद कुछ लूटने आए थी ना यह तो पहली सी मेरा सब कुछ लूट चुकिया यार अच्छा यह जब उठेगी ना शैना यह बजा देगी क्यों यह मेरी प्रेमिका है भाभी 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 वह भाभी भाभी तु रिष्टे बाद में जोड़ पहले से होश में तो ला तुम इधर ही रुको मैं दवा दारू लेकर रहता हूँ अब मुझे दारू की जिरुरत है और इसे दवा की हाँ ठीक है मैं आभी आया आवाई अब आवाई अब आवाई अब तो नहीं कि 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 यू बास्टर्ड तुम्छे मर गया सानी काँ फाग रहा तूस्टा बच्टे बच्टे आपनी ससुरॉल को नुखसान पहुचा रही है ससुरॉल केते हो और दिन बर अलग अलग लड़के के दाद कुमते हो सिर्फ दिन बर नहीं मैं राद बर भी गुमते रहता हूँ मीरे मत भाड़ देड़ा मत भाड़ देड़ा आज तुम्हारा तो चीर हरण होगा क्या क्या इता अगर क्या देख रही है उतार उतार अरे, उताँ तरे पीचे, सबचती नहीं है तुम फिर भाग रहे थे ना? अरे, मैं भाग नहीं रहा था, मैं तो तुम्हें डून रहा था तुम, मुझे, क्यों? क्यों? क्यों कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं तेरे सवाग कोई नहीं है मेरे पास अनू, मेरा यकीन कर देख, इस दुनिया में एक ही चीज़ से मैं अफरत करता हूं और वह ही जूट मैं जूट ना तो बोलता हूं ना तो सुन सकता हूं अब तू मुझे एक बात बता तू कहा दीतने दिन सनी, तू मुझे इतना चाहते हो बोला की कसम अरे भाई बोला की मैं बोला क्या फरक पड़ता है सनी अरे शरफकार मैं अभी तक कुवा रहा हूं मेरे खांके नहीं लेकिन सनी मुझे मारा किसमे वाह यह तो आपने कमाल कर दिया भाई भाई शाहर में लड़कियां भी डाकू होती है हाथ में पिस्टोल लेकर घड़ी थी शाहिद कुछ लूटने आए थी ना यह तो पहली सी मेरा सब कुछ लूट चुकिया यार अच्छा यह जब उठेगी ना शैना यह बजा देगी क्यों यह मेरी प्रेमिका है भाभी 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 ओ भाभी तुम इधर ही रुको मैं दवा दारू लेकर रहता हूँ अब उचे दारू की जरुरत है और इसे दवा की हाँ ठीक है मैं अभी आया भाभी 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 नमस्ते यह मेरा भाभी है तुम्हारा भी कोई भाभी हो सकता है शकल से तो नहीं लगता लेकिन कहता रहता मेरा भाभी है और वह भी जुडवा कहता नहीं हूँ मैं तुम्हारा जुडवा भाभी हूँ घर की बहु के लिए दवाई लाया हूँ घर की बहु? आपने मेरा जिकर किया? भाई का प्यार है, घर की बहु यह न? मेरे बाप, पहले ही मेरे कलाई में राखी बांदी अब गले में जैम आला भी डालोगे क्या? मैं आदमी ही है, राशन कार्ट का ओफिस रिष्टे बढ़ाए जा रहे हैं तेखा आपने कैसे बेरुखे से बात करता है? घर की बहु के साथ कभी ऐसे बात की जाती है क्या? ने ने रिष्टे बने हैं ने इसलिए आपको कितना अच्छा एडिया है रिष्टो का कितनी बार्की से आप रिष्टो को समझते हैं ये सनी कब समझेगा इनको ऐसे? ये मेरे साथ खंडाला जाएगा? खंडाला? ख्याल भी बुरा है प्लीज सनी सनी प्लीज दिदी वहाँ एड़ फिल्म की शूटिंग कर रही है दिदी? अब तो मैं कभी नहीं जाओंगा मैं उस जास तो भी नहीं बैठोगा जो खंडाला की उपर जाता है अरे अपना सर खुद बखुद ओकली में टाल दू इतना बेखुप नहीं हो नहीं भाई हमें कंडाला चाना होगा जिस कपड़े में मापुची को लिप्टा हुआ मिला था उसमें कंडाला का ही पता था वहीं जाकर हमें माता-पिता का पता मिलेगा माता-पिता लगता है मैं बहुत जल्दिक अमीर आदमी बनने वाला हूँ क्यों? क्योंकि जब भगवान चपड़ फाड़ कर देता है तो पहले ही सारे रिष्टेदार जमाओ जाते है चलो हूपजा हूपजा? ये काई की बोली है? तु प्यार करी है? गाली दे रही है? अरे बाबा, हूपजा का मतलब है I love you एक अरब को कहते वे सुना था मैंने अरब ने? बहुत अच्छे युनो, I'm so glad सन्य और भोला, तुम मेरे साथ आए वरना मैं कितनी बोर हो जाती है वो देखो वाँ पे, दीदी की शूटिंग वाहा चल रही है दीदी का बाइ कुपदा तेरा चांद सा चहरा नजर मेरे है तो चांद नी को क्या देखे तुझे देखने के बाद हम अब और किसी को क्या देखे तेरा चांद सा चहरा नजर मेरे है अब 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 जिदे इस आश्टी को क्या देखे तुझे देखने के बाद हम अब और किसी को क्या देखे तेरा चांद सा चहरा नजर मेरे है हुपाद, हुपाद, हुपाद तेरी याद सताएं हर खरी, ना पूछो है कैसी बेखुदी हर तेरी याद सताएं हर खरी, ना पूछो है कैसी बेखुदी हर पर तु मेरे साथ हो, यह हिचाहती है जिन्दगी मैं मेरे हम सफर प्यान का ये अज़र, तुझे भागर बनाने लगा मेरा दिल दीवाना जभन सा नहीं इस दीवानगी को क्या देखें, तुझे देखने के बाद हम हको किसी को क्या देखें तेरा चांद सा चहरा नदर में रहे तो चांदनी को क्या देखे तुझे देखने के बाद हम अब होड़ किसी को क्या देखे तेला चांद सा चहरा नजर में रहे नजर में रहे बढ़ा बढ़ा सुना बढ़ा तिरी यह सनी और इसको तो आप जानती है और यह उसका भाई जुडवा भाई भोला नमस्ते यकी नहीं होता कि सनी का भाई और वो भी जुडवा जैसा के अर्णू ने बताया इस लुच्चे लफंगे का कोई भाई भी हो सकता है और वो भी आप जैसा देखा इसलिए मैं तुम्हारे साथ नहीं आना चाहरा था नहीं रहने दो भाई यह जब देखो मेरी इज़ट की खिली उड़ाती रहती है अरे अरे जिसकी कोई इज़ट होती है उसे ही फरक पड़ता है अरे तेल लगाने जाब अगर तुम्हें मैं अपने तकदीर में या तुम सादी को अपने मुकदर में लिखवा कर लाती हो तु ये नसीब की बात हुई ना अपनी किसी खास मजबूरियों में मैं तुम से नहीं मिल पाता मैं तुम्हें दुख देता हूँ लेकिन आखिर घुम फिरकर तुम मेरे पास ये वापिस आती हो क्यों? जो गोलियां तुम सीधे मेरे सीने पर चलाती हो वो मुड क्यों जाती है महपत तनू एक तुझे केले वाला प्यार लेकिन अगर तुमारी बेन हतेली पर महपत की लकीर किच्वा कर नहीं लाए तो वो हमारी महपत से क्यों जलती है? क्या? मतलब दीदी हमारी महपत से जलती है? अरे, इंडिया गेट की ना बुझने वाली आग की तरह तुमने उसका असली चेहरा पैचाना नहीं लेकिन इसमें तुमारी क्या खलती है? उसका चेहरा मेकप के पीछे चुपा रहता है विनी, तुमारे चेहरे का तो मेकप उतर कर भी नहीं उतरता विनी आज तक जब तुम्हारी छोटी बेहन तुम्हें पहचाने सकी इस आइने का कहा नसीब की तुम्हारा असली चेहरा देख सके लेकिन अब मुझे तुम्हारा असली रूप देख चुका है आज मैं समझ गई कि तुम्हें मेरी खुशिया तो प्यारी है मगर मेरा प्यार, मेरा प्यार प्यारा नहीं है तो ये सब तुम्हारे प्यारे सनी का ड्रामा है सनी, सनी नमस्ते जी, दूद पियेगी? मैं आज उस सनी का खुट पियोगी, कहा है सनी? भाई, अपनी बहन से पूछे मेरी बहन तो शराप के नशे में धुद पड़ी है जी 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 इस शहर मासूम लड़कों को कैसे विगार देता है आप ठीक कहरे ही है चाहिए हमारे भाई के पाथ चाहिए वो आपकी बहन को अपने प्याज से सतार देगा मेरी बहन को शराप तुमारे भाई ने पिलाई है और पिला पिलाकर उसने उसके दिल मेरे लिए कितना जहर भढ़ दिया है जानते हो आज उसकी वज़े से हम दोना के बीच में जग्रा हो गया और ये सब उस सनी की वज़े से हुआ है ने ऐसे नहीं हो सकता आपको जरूर कोई गलत फैमी होई है तूथ पिहेंगी गलत फैमी में तो तुम और मेरी बहन जी रहे हैं जो उससे प्यार करती है मैं मानता हूँ मेरा भाई शरार्ती है लेकिन आप यह जानती है कि उसका बचपन अनाताश्रम और सटको पर कुज़रा है आज जब हम सब उसके साथ है तो रिष्टे भी समझ जाएगा और प्यार भी देखना 24 साल का थोया वह प्यार जब मैं उसे दूँगा तो भाई कितना प्यारा हो जाएगा भोला तुम संझी से उमीदे बांद कर बहुत बड़ा दुख मोले रहे हो भाई अगर दुख बिठेगा तो सरांखों पर वो मेरे लिए दुन्या भार के सुक से बढ़ा होगा जैसा भी है है तो मेरा भाई एक ना एक दिन उसे अपनी गल्तियों का एसास होगा और वो अपनी गल्तियों की माफी मागेगा भूल जा भूला सनी और अपनी गल्तियों की माफी मागेगा वो मेरी बात नहीं तालेगा भाई भाई क्या बात है भाई मैं कब से तुझी ढूंड रहा हूँ काईको तकलीव क्या है यार मा की तरह मुझे अपने गोद में बठाना चाहता है चक्कर क्या है तू है कौन मुझे इतना बता मैं तेरा भाई हूँ भाई काईका भाई देख तुझ मेरा कोई नी है मैं तेरा कोई नी हूँ किसा खतम दिल के आजू-बाजू तक्ति गाड़ कर साला कीला ठोक चुकाओं कि अकेला था और अकेला रहेगा तेरे को सब लोग क्या बोलते हैं मैं कौन हूँ मैं क्या कर रहा हूँ लेकिन तू समझता है नहीं यार, इस्तमाल कर रहा हूं मैं तेरा, मैं तेरा, इस्तमाल कर रहा हूं, संभल जा तो इस्तमाल करना भाई, इस्तमाल करना, आके एक भाही दूसरे भाही का इस्तमाल कर रहा है न लगता है तो अपनका लाइफ का डिजाइन चेंज करके दम लेगा मेरे दिल में तेरा प्यास ठूस ठूस के बना देगा अज यतिम को भाईवाला आजा राखी बान ले देगान में ले बाइब में प्राफ कि वहा है उड YouTube comment अर चट मंगनी पक ब्याह देख तू जल्दी कर ले यारा पर ना कुडियां होंगी नाव तो ग्यारा और लग जाने ते तीन सदों की धारा अहां कुडियों को देख ते रहना आखों को सेख ते रहना तिल अपना फेक ते रहना मेरा इतना है कहना चट मंगनी पक ब्याह देख तू जल्दी कर ले यारा पर ना कुडियां होंगी नाव तो ग्यारा और लग जाने ते तीन सदों की धारा अहां कुडियों को देख ते रहना आखों को सेख ते रहना तिल अपना देख ते रहना मेरा इतना है कहना प्ये अवर से ते रहना उट की आख ब्याए ते ते रहना मेरा रहना ते ते आखंड़ा उते प्याए देरे चल पे उफ्लिये नखरे अताएं जो मस्ती लुटाएं कैसे दिल को रोको जानर जाना ये मैंना है जादू चलाएं क्यों दिल को तड़ पाएं क्यों ही भरता हैं कहते वो अब तक जो कहनी से तरता है कुडियों को ठेकते रहना आखां को सेंकते रहना दिल अपना ठेकते रहना मेरा इतना है कहना चटमंग नीपत प्याह देख तू जल्दी कर ले यारा वरना कुडिया होंगी नौ तो ग्यारा अर लग जाने के दीन सतों की धारा खोचाने ते इन पाँखों में आना मुझे तु तर्वे से लगाना हाँ मैं हूँ आशिक हाँ मैं दीवाना ओ चाना ये सुनले समाना अचाया है आदल पर महता है यूदन पर खुई है मस्ती में इस दिल की पर खरकन अचाया है आदल पर महता है यूदन पर खुई है मस्ती में इस दिल की पर खरकन पुडियों को देखते रहना आँखों को सेखते रहना दिल अपना फेखते रहना मेरा इतना है कहना, चक्मन नीपत प्याह देख तू जल्दी कर ले यारा परना गुडिया होंगी नोगो प्यारा, अर लग जाने पे जीन सबोगी धारा हाँ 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 कुडियों को देखते रहना, आथों को सेखते रहना, दिल अपना भेखते रहना मेरा इतना है जहना लो मिल गई अरे इतना समाल समाल के इन फाइल्स को रखता हूं लेकिन मजाल है कोई इनकी धूल भी जाड़ दे खूड़ा समझ के प्रेका गया है अखितने बरसो बाद काम आई गई ना यह 1973 की फाइल है ना यह 24 की फाइल है देखिए मैं सरकारी डॉक्टर हुआ करता था समझे आप अपनी फाइले रेकॉर्ड्स वगएरा बड़े सलीके से रखने की मुझे आदत थी लोग मुझे इस बात के लिए बड़ा पसंद किया करते थे समझे आप जब रिटायर हुआ तो रेकॉर्ड डिपार्टमेंट की नौगरी मिलगी मैंने कबूल कर ली देखिए बुड़ापे में आजमी जब निकम्मा होका घर में बढ़ जाता अरे आप देखिए तो सही इसमें जुर्वा बच्चों का कोई रेकॉर्ड है की नहीं तसली से काम लो शाह जाज़े फिर तुम है तो महीने का भी पता नहीं मुझे तो एक एक काज़स देखना पड़ेगा समझाव साब थोड़ा जल्दी देखिए नहीं देखिए मुझसे इससे ज्यादा जल्दी नहीं होता है आप तो घोड़े पसावार होके आए हैं तो 24 बरस पुरान रिकॉर्ड आखि यह सिर्फ मेरी जिम्मेदारी है समझा आप तक्ट साब आपके पार सिर्फ जुड़ा बच्चों की कोई अलक्सी फाल नहीं है अरे साब कौन मनाएगा यहां सब मुफ्त की रोटियां तोड़ने वाले हैं मुफ्त और यह लिजे साब जुड़ा बच्चों का एक रिकॉर् अरे मैं कोई कमपाउंडर से डॉक्तर नहीं बना हूं समझे मुझे पढ़ना आता है पड़ा लिखा आज मी हूँ और रेकॉर्ड मेरे साबने है यह कैसे हो सकता है रखे न अरे भई मैं कोई अपनी मन गण कहानी कि तुम्हें सुना नहीं रहा हूं जो इसमें लिखा है वही बता रहा हूं रेकॉर्ड में और क्या क्या लिखा है जो जुब्य मरे हुए पैता कायत्री देवी कायत्री देवी और पती का नाम था च्वर्गी श्री शेखर कुमार और पिता का नाम च्वर्गी श्री देव पुरोहित जो चाहिएए देव पुरोहित जी तो अपने पहले चीफ मिनिस्टर थे और हमारी मॉझुदा चीफ मिनिस्टर उनकी बेटी है कायत्री देवी कायत्री देवी richी लेकिन उनकी साधी कभूई लेकिन रेकॉड़ तो उनहीं अगर हम हैं तो इसी गाइतरी देवी के ओलाद है मुख्य मंत्री गाइतरी देवी और उसके बेटे सूरज और सनी पिता स्वारग्वासी पती स्वारग्वासी बच्चे आनाद वाह क्या कीमत चुका ये चीज मिनिस्टर पन्दे की अब सारा खेल समझ में आ गया क्या समझ में आ तेरे कैसा किस्टा विस्टा एक खुदकर्ज और जिसका नाव है कैथरी देवी भाई तू अनाप शाया बात मत कर अनाप शानाप एक और उपने खुआच के जुनून में पहले अपने पिता पिर अपने पती को सौरगवासी बना दिया फिर अपने बच्चों को सानक पर पठग मत कर हमारी मा ह mencion? हमारी मा तुझे अपने मा से मिलेगी बहुत ख profitable आ भिट जा मिल अपनी मा से मिलूंगा लग जा उसकी से सूरज वो इस पेड कह पर मंतरी हुए तुझसे नहीं मिलेगी क्यों नहीं मिलेगी क्यों नहीं मिलेगे पहजाना अपना घिनोना चेहरा इन तस्वीरों में मिस्ट सुदर्शन से ना? पिछले 20 साल से हमें शक्त था कि कोई हमारे नाम और पार्टी के रुद्वी का फायदा उठाकर अफराज जगत पर महरबानिया कर रहा है हमें जिन जिन पे शक्त था और जिन पे ज्यादा इत्बार जैसे के आप सबकी छान बीन शुरू करवा दी थी और नतीज़ा ये तस्वीरे तस्वीर खेशने का शौक बहुती दिल्चस्प शौक है गायत्री देवी मगर हर काली सफ़ेद तस्वीर में रंगीन पहलूँ पर खास खौर करना चाहिए तस्वीरे बड़ी ध्यान से देखी गई है अब आपके बदरंग पहलू पर और करना है सिना साथ जिस तसली से आप चबार जैसे बदनाम अपरादियों की महफिल की शोबा बने हुए हैं आपकी असले सामने आ रही है सियासत के मावलों में अपराज जगत की अपनी एहमियत होती है चबार त्यागी से मेरे तालोकात का आपको कितना फायदा हुआ है जानती है ना काहित्री देवी जब बात त्यागी जैसे घट्या मुझ्रिमों की महताज रही काहित्री देवी की पार्टी की बुन्याद है इमांदारी काहित्री देवी की पार्टी की कसोटी है लोगों की आस्थाएं आशाएं मैंने अपने कुर्सी को मा की गोद बना लिया है जहां मासूमियत के साथ छलकपट में होते लेकिन आपने मिस्टर सुदर्शिन सिना मा की दूद में मिलावट करके उसका व्यापार किया है ये ममताबादी माईक पर किसी भाशन में जाड़ियेगा गायत्री देवी बहुत तालियां पॉड़ेंगी वो जब बारत्यागी है जिसकी बदलत आप पिछले 20 साल से स्टेट की सबसे उची कुर्सी पर बिराजमान रही है मुखे मंत्री साहेबा तो ठीक है जब बारत्यागी का किस्सा ही खत्म किया जाए आपको पाठी से बे दखल करके फिर चुनार लड़का देखा जाए तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई अंदर आने की हिम्मत अरे सिर्फ हिम्मत दी तो है हमारे पास सिर्फ हिम्मत और जब बारत्यागी सिर्फ हिम्मत की ही खाता है अरे आप चीफ मिनिस्सर् लोगों के वोटों की बदालत बनी लेकिन मैं अपनी दुनिया का चीफ अपनी हिम्मत के दम पर बना हूँ आप शेरनी शरीफ शेहरियों की लेकिन मैं जरुम के जंगल का शेर हूँ लिहाजा गायत्री देवी आप और हम महबबत से रहें तो आमन और शान्ति रहेगी वरना अगर कहीं जंगल चल कर शहर में आ गया तो बबाल हो जाएगा जंगल के जानवरों की कहानी मत सुनाओ जबबार जो कहना है साफ साफ कहो सुदर्शन सिना मेरा खास आदमे है जो कि आपकी पारिटी का कई सानों से पालतू बना हुआ है तो इस हकुमत में उसको अपने मनमर्जी करने दीजिए आपकी जो चीफ मेरे से है वो बाकिस सपराजमाई है सुदर्शन तो नहीं उसके और मेरे तालुकाद आपके किस काम आते हैं उन फाइदों पर गौर कीजिए और किया जब्बार और किया तुम्हारे और सुदर्शन सिना के तालुकाद अब तक तो उटने साफ नहीं थे पर अब बहुत चीदा तालुक हो गया है अब इसे मैं अपना सबसे खास काम बना लूँगी ये हुई ना बात मिलकुल पते की बात किया अपने काहितरी देवी साथ मिलकुल चलेंगे तो आप अपने तक्त पर तक्त रहेंगी और हम अपने सिहासन पर विराजबान तो लगे हाथ हम रास्तों का नक्षा भी बना दिया जाए जिन रास्तों पर हम साथ मिलकर चलने वाले हैं साथ कैसे चल पाएंगे जब बार जब तुम और सुदर्शन सिना कुछी दिनों में भूदकाल बन जाओगे भूदकाल? मैं समझा नहीं जब बार मैंने फैसला कर लिया है कि मंगलवार की पार्टी मीटिंग में सुदर्शन सिना को पार्टी से निकाल दिया जाएगा और तुम्हारे जिर्म के जंगल पर रेगिस्तान का नक्षा खीच दिया जाएगा अपनी कुंडली खराब मत करोगा है फ्रिजेवी मेरी हिम्मत का नमुना तुमने देख लिया है अगर मैं घर खुष कर तुम्हें चेताउं नहीं दे सकता हूँ तो समझ लो और क्या क्या कर सकता हूँ एक बेर देना तुझे क्या हूँ रहे तुरोके रहे और तेरा भाई कहा गया वो हरामी हरामी नहीं बोलना मेरे भाई को हरामी नहीं बोलना वो मेरा प्यार था वो मेरा प्यार था उसके जाने के बाद तो मुझे बता चला कि प्यार क्या होता है जाने के बाद किदर गया तेरा भाई बगवान को प्यारा हो गया उसे बगवान ने मुझे सची लिया मुझे यतीम बना गया मुझे अरामी को यतीम बना गया मेरा भाई मेरा भाई मुझे यतीम बना गया यह रहा सियम साइबा का घर हां लेकिन तुम अंदर नहीं जा सकते, देखा कितनी सिक्यारिटी है और मैं इन सिपाईयों से बात करने की कोशिश करूँगा, शायद मुझे अंदर जाने दे इतना असान नहीं है, अगर तुम अंदर घुशने की कोशिश भी करोगे, तो वो तुम्हें पकर सकते हैं लेकिन कोशिश तो मैं सरूर करूँगा कोशिश, कोशिश, कोशिश घूंगे और बहरों का लफस है मुझे कोशिश नहीं, अपने भाई चाहिए अगर गायत्री देवी नहीं मानती, तो तुम उसे खतम कर सकते हो जबार, हमने तो सुना है कि तुम इस देश के सबसे बड़े खलाई खो अगर तुम चाहते तो तुम उस गायत्री देवी का कतल कर सकते थे अरे जब तुम उसके पती इसके बाप उसके बच्चों को नहीं चोड़ा तो फिर उसे कि छोड़ दिया यह सब मंतरी का दिमाज है मैंने इसे तब भी कहा था ये इसे भी मैंने इसे कहा था लेकिन हर बात को अपनी राज़ीती की दिमाग से सोचता है यह मंतर यह उसके बाप का खास आदमी बनकर उसके साई में रहकर बहुत कुछ कर सकता हूं और मैंने बहुत कुछ किया और जिसका सबसे द्यादा फायदा इस इस चबार का हुआ पूछो इससे पूछो फायदा तो हुआ बैकर ना कर रहा हूं फायदा तो हुआ लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि गायतरी देव को खतम करने में हम सब की बलाई है आपको आपके भाई साब मिल जाएगी आपको आप बाई आपको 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 और प्रफजित कर दो आहा है और नहा प्रकाश Nice कर दो कर दो कर दो कर दो कि आपाम थिर्णार सिर ते लिर्णार कर दो का दो PRA लाक। ठाव कर दो कि अुचा angry मुरियोर है सबस् sanitation क संद fan कि मुप्ण उय जिल हुआ मुप्छ़ खर्शादर सं फन्म यर निर एंवो न OUR the आड़ ंता थे आते पोसología उतान हो चलो, हेड़कॉर्टर चलके इनिफर्म करते हैं, चलो भाई, अभी तो तुमने मेरी जान बचाई है और अभी तेरी जान नहीं, अपनी जान बचाई है मैंने अब कान खोल कर सुन ले, अब तेरी जान पर मेरा भी हख है समझे अगर ये सब करना था तो आया क्यों मेरी जिन्दगी में, दुबारा लावारिस बनाने भाई तुम, हाथ मत लगाना, अपने पास रख अपना प्यार, साला जुबान से भाई भाई करता फिरता है, और हरकत है गेरों से भी बत्तर अने, ऐसा क्या किया भाई? साला वहां क्यों गया था यार? महां से मिलने भाई? महां से मिलने? वहाँ, अब वो सिर्फ तेरी मा हो गई? अकेले चला गया उससे मिलने पहले तो बड़े जोर-जोर से चला रहा था हमारी मा, हमारी मा, हमारी मा और अब? क्या वो सिर्फ तेरा दिल है, जो मा से मिलने के लिए तरप रहे? हाँ भोला? यारे कि तू साला मावाला हो गया और मैं? बिन मा का है ऐसा क्यों कहता है भाई? हम दोनों की मा हैं, हमारी मा देख भाई तू एक बात अच्छी तरह से समझ ले जब मैं बहुत छोटा था ना तो जब जिसका मना है मुझे अनाहत बनाकर चला गया और मैं कुछ नहीं कर सका आइंदा तुने मुझे छोड़ने की कोशिश की ना ए भाई तेरे दिल में तो मुझे से भी कही ज़्यादा प्यार है रहे सनी तुम अपने भाई से तो भी चड़क में मिल सकते हो गले और अपने होने वाली घर वाली से घर के अंदर भी गले नहीं मिल सकते ठीक क्या रही है चलो अनुके गले लग जाओ अरे तो फिर अमोशनल हो गई अरे चुपेट पहले वो तो बता जिसके लिए अमेने ढूंड रहे थे क्या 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 सूरी सनी सूरज तुम्हार ले बहुत अची ख़बर लाई हूँ बाई चल अंदर इसे भी बहुत तरीके हैं टाइम पाज करने के लिए सनी तुम मुझे बहुत अंडरेस्टिमेट कर रहे हो तुम क्या समझते हो मैं तुम्हार ले कोई जरूरी ख़बर नहीं ला सकते अंडर वंडर क्या मालूम था नहीं समझोगे अंडरेस्टिमेट कममकल वाली समझ देखो क्या ख़बर लाई हूँ मैं समझे कुछ नहीं पड़ पाओगे न मैं पड़के सुनाती हूँ चीफ मिनिस्टर टू अटेंड डांस शोओ झाल झाल हाँ सूट पूट पहनो या पुर्ता धोती सोना चांदी पहनो या हीरे मोती पास में हो पार तरे या हो प्रेकार लरगी तो दिल से हर लर्की तो दिल से पटती है या जान दान सारा यूपी बिहार लर्की तो दिल से पटती है या जानता है सारा यूपी बिहार बूट बूट पहनो या पुर्ता धोती सोना चांदी पहनो या धीरे मोती पास में हो पार तरे या हो पेकार लर्की तो दिल से पटती है या जानता है सारा यूपी बिहार लर्की तो दिल से पटती है या जानता है सारा यूपी बिहार कि तो देंगे या है सारा यूपी बिल पती है कि पिल से पोगर यूपी बिल से पकार यूपी तो बिल से पकार यूपी बिल से जानता है देखे शहर कई सब के रंग यही लड़की पे डाले है जाले लड़की तो दिल से पती है चालता है सारा यूपी बिहार लड़की तो दिल से पती है या जालता है सारा यूपी बिहार लड़की तो दिल से पती है जालता है सारा यूपी बिहार पिकी दीवान मेरा मुझसी कहिन लगा पिकी दीवान मेरा मुझसी कहिन लगा चल पूना पल पता या आसन सोल और क्या पहा होगा मैं तो समझ गई असली बाते तू और गई है खोल लड़की तो दिल से पती है या जानता है सारा यूपी भी है, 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 जानता है सारा यूपी भी ह वो लिधा लिधा लिधार लो लिधार जबार कहीं तुने गाहितरी देवी को किड्नेप करवाने की जल्दबादी तो नहीं की कि यही वो दो आदमी है जिस ने होटल समराज में हमारे कले पर दखेती किया था अच्छे यह वहीं लोग है जिन्होंने चबार के गल्ले में हाट डालने की हिम्मत की मैं तो तुम लोगों का चेहरा देखने के लिए कपसे तरस्रा था बहुत तरस्रा था मैं मुझे लगता है ना तुम लोगों को एवार्ड या टॉफी देनी चाहिए अगार्व किसम से आपके संगे साथ बहुत का काम किया तुम ने बहुत हिम्मत का का मिया तुम आईशी यही वो उस रहर जो अपना आपके लूट वाग गया था अच्छा लिए यह लंबा बोले तो रेल के लाइन का माविक ऐसा लंबा बिच्छा हुआ है तू वहां क्या कर रहा था बैर एक फुट की लोहे की नली और टेड़ इंच की बारूत की गोली उट के मुह में चीरा लगता है मैं यहां क्या-क्या कर सकता हूं तो उसकी चिंता कर चबार तेरी ये पिस्टॉल हमेशा चलने को उतावली क्यों रहती है अरे तुरुप के दो दो पत्ते हमारे हाथ में हैं तब भी तू बादी हारने पर उतारू है तेरी खोपड़ी में जो अकल है कभी उसका इस्तेमाल कर और सोच और क्या सोच परे सोच इन दोनो टपूरियों का चीफ मेंटर से क्या करेक्शन है सुदर्शन सेना के चेहरे पर से तेश भक्ति का नकाब नोच कर आप सब पार्टी मेंबर्स के सामने उसका असली और घिनोना चेहरा सामने लाना ही आज की इमर्जन्सी पार्टी मीटिंग का मकसद है जब बाट जैसे गयर कानुनी तत्वों के साथ वफादारी और पार्टी और मुल्क के साथ गदारी करने का सबूत इन तस्वीरों में छुपा है इनके स्वर्गवासी पिता के समय से जो मैंने पार्टी की सेवा की है उसका मेवा इनकी बिटिया ने टेबल पर सजा दिया है बहुत खुब बहुत खुब पार्टी का रुपया पानी की तरह बहा कर ट्रिक फोटोग्राफी की मदद से जूट को सच साबित करने की कोशिश की गई है लेकिन जूट के तो पैरी नहीं होते पर मेरे कैमरे ने कुछ ऐसे सुबूत हासिल किये हैं जो इनके लिए एक बहुत ही बड़ी कड़ी सच्चाई साबित होंगे देखना चाहेंगे आप लोग देखिए, देखिए अब जाहिर सी बात है, कि पार्टी मिम्मरों के लिए तैय करना मुशकिल होगा कि इनमेंसे कौन सी तस्फिरें असली हैं और कौन सी नकली क्योंके तस्फिरें थो बेजओवान, बेजांसी होती है लेकिन मेरी तस्वीरों में जान भी है और Trung भी ये बोलती भी है मैं माननी ये मुख्ये मंत्री जी से ये पूछना चाहूंगा क्या रिष्था है उनका उन दो कॉली के टपोरियों से जो शहर के होटलों को लूटते है या फिर क्या रिष्टा है उनका उस लड़के से जो शहर की गाड़ियों को चोरी करता है और जिन दो लड़कों की खुब्सूरत तस्वीर हैं हर पुलिस्टेशन की शोबा बढ़ा रही है कि आप ये बताने का कश्ट करेंगी क्या आप शनब बक्रयाप काहितरी देवी सिर् कर दो अर्षा साफी है कि आप शनब शोबा करेंगी किक खुब्सूरत प्लिस्टेशन की खुब्सूरत वहाँ इसर एक भागों काहँ जित आप ची ये जुब्सूरत विर बढ़ा रही है जोग मुझका प्रहिएग्स काहितरी दुब्सूरत काने की खुब्सूरत कौन है ये दोनों नहीं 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 जानती या यूं कहिए कि सब के सामने आप जानना नहीं चाहती अच्छा ये बताईए कि जिस रात आप पर हमला हुआ था तब ये रलका आपके घर में मौजूद था या नहीं बाजूद था तरह सब वो हमला हमला नहीं था बलके जंता के जस्बात के साथ खिलवाव था पबलिक सिंपती बटोरने के लिए एक बहुत ही घटियासा नटक था जोट है ये सब ये आदमी क्या बोल रहा क्यों बोल रहा ऐसे तरसल मैं मैं अपनी मां से मिलने गाया था काहित्री देवी हमारी मा है यह क्या पक्रास करें तुम मेरे मेरी कोई बच्चे नहीं है जब मेरी कोई औलाद ही नहीं है तो मैं किसी की मा कैसे बन सकती हूँ मा रहने बे भाई यह औरत हमारी मा बनने के लायक नहीं है तुम किसी की भी मा नहीं हो सकती है यह सब मेरे खिलाफ सुदरशन सिना की चाल है जिनमें यह दोनों शामिल है किरिफ्तार कर लो इने यह तो क्या कहनी है मा माम तेरे बच्चे है माम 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 गायतरी देवजी यह सब क्या है सचा ही क्या है यह है मेरा मेरेच सर्टिफिकित मेरा मंगल सूत्र और यह मेरी कोग से हुए अगर मांग में सिंदूर भरना पाप है, अगर पत्ली बनकर कोक सजाना गुना है, तो मैं गुनेहगार हूँ, आप मुझे सजा ही नहीं, सूली पर चड़ा दीजी क्योंकि जब मेरे भागी ने मुझे उजाड़ा था, तब आप ही ने मुझे सहारा दिया था अरे यह तो कमाल की और दिग ली, है, तुम्हारी गेन सीधा पबलिक के अंदर फैंक दी, क्या खेल खेला है अरे मुझे हैरत इस बात की है कि ये सर्टिफिकेट इसके पास आए कहा सी अरे इससे भोले सवाल मत कर सुदर्शन से ना, तू जैसे अपने आपको राजनीती का बादशा समझता है ना, वैसे राजनीती की रानी है रानी वो तू ने जैसे उसके जिन्दा बच्चों को मरवा कर जूटा सर्टिफिकेट पेश किया था, उसे यकीन दिलाया था कि उसके मरे हुए बच्चे पैदा हुए थे उसी तरा आज उसने पबली को यकीन दिलाया कि वो भी कभी सुआगन थी अरे आइसा बोल आइसा ये इतिहास मत पड़ा अरे इतिहास तो अब आकाल हमारा लिखेगा जब उसे इस बात का पता चलेगा कि हमने नाकायम्याब की सेड़ी पर पैर रखा है हाई सुधर्षन सिना जागो अपना चक्र चलाओ उसके चार भायों को किसी भी हालत में रिखा करना है क्यों अब तेरा बुकार उतरा या नहीं? मा मा म। मैं रोक रहा है मगर नहीं तु खीचते जारा थ है सपने को अरे इतना कच्रा तो गेरों ने नहीं किया चितना तेरी मा नहीं किया लाड ले बनने चले थे ये ले, ये ले मूधो और इस सपने को अपनी आग से मैल की तरह दो डाल तो आएंगा या तो मेरे सामने मा का जिकर कभी नहीं करेगा या मेरे सामने कभी नहीं आएगा अरे तूने ही तो मा का भूत मेरे सर पे सवार किया है भेजा खा गया मेरा अब उन भी तेरे साथ मामा करके बहुत मीनिया है जुबान का जाइका खराब हो गया अब तू भी सुन भोले अपने दिल से निकाल कर फेक तो यह मां से मिलने का सपना सनी ए भाई अपनी तरफ देख मां न मिलने का दुख मुझसे ज़्यादा तो तुझे हो रहा है लेकिन सनी अपनी मां अपने को मिलेगी जरूर मिलेगी बारूट से विखत्रनाक होता है ये मां शप्त का नाजायस इस्तमाल तुभारे जूट ने मुझे जिनजोड के रख दिया नजाने कितने पुराने आसु आज इन आखोने बहा है मेरे बड़े हुए बेटो का मातम तुभारा मनाने पर तुम दोनों ने मुझे मजबूर कर दिया तुम्हे भी तो किसी मां ने बड़ी मम्ता से जनम दिया होगा इस मां को दर्द देने का गुना क्या वो मां तुम्हें माफ करतेगी तुम बच्चों की भी तो कोई मां होगी होगी नहीं है हमारी मां जिन्दा है अमानता हूं आप अमारी मां नहीं है एकने एक पल के लिए हमें अपनों बेटा समझ कर हमें माफ कर दीजिए मैं जानती थी तुम बुरे नहीं हो कुमरा हो गये हो सुदर्चिन सिना ने अपने स्वात के लिए तुम्हारा इस्तेमाल किया है लेकिन तुम्हें तुम्हारी मां का वास्ता फिर कभी किसी मां को तुक मत देना मुझसे कुई मदद चाहिए तो बोलो और कुछ नहीं बस आशिर्वात दीजिए कि हमें हमारी मा मिल जाए इन बेटों को उसमा की सरूरत है इंस्पेक्टर इन दोनों को रहा कर दो हुआ है हुआ है मुझसे है मुझसा मुझसे है । सब्सक्राइब करें क्यों हो गाहितरी देवी ने तुम्हारी माँ बढने से 15 कार दिया तो क्या हुआ कि इस बाप प्रत हादिर रहे ना तुम्हारे लिए ना जाना रिक्षाप बन्ने के स् produit मुझे पीठसर कूझ तरह açQué सित्र जे तेरी पीठ दिखाई देगी जबान को लगान दो लगान तो फिलाल हमारे हाथ पाउं पे पड़े रहने दो जब तक सिर्फ जुबान चल रही है तुम्हारी खेरियत है हमें महरा बनाकर हमारा गलत इस्तमाल किया भरवा नहीं लेकिन मां के दर्जे का गलत इस्तमा आएगा जब तरी तकदीर में अगली सुवाल लिखी होगी बोले सुदर्शन सिना से उंचे सुर में बात करके तूने अपने मुकदर पर काला पेंट पूद दिया इन बादारों लोगों का डर तुमुझे देखा रहे हो जो बाजू में फॉलाद लिए फिरते हैं कनपट अब भी गायत्री देवी की तरफ बढ़ाया तो दूसरा कदम जमीन पर रखनेक से पहले हवा में खाट दिया जाएगा भले गायत्री देवी की बैटे की मौत हो चुकी हो लेकिन मेरी दिल में उनके लिए मा का दर्जा पादा हो चुका है बात तो फिर भी नाजाइस निक करें कि यह कंबख तो असली से भी जादा सदा हो गया जिस सच्चाई को 24 साल तक गैद में रखा उसका अचानक भूले को कैसे पता चलिया यह तो सर पर नया खत्रा कौन सा मोल ले करा रहा है काहित्री देवी की उलादें कि देवी की जिन अउलादों को हमने माना था उनका खत्रा तुम्हें कितने साल कितने साल कितने साल 24 24 24 24 साल के बाद मैसस हो रहा है मारने की जिमेदारी ना तेरी थी ना मेरी यह जिमेदारी तेरे भाई को सौपी थी क्या कैना चाहता है तू क्या कैना चाहता है तू मेरे भाई ने जिमेदारी ने भाई नहीं इसका फैसला तेरे भाई से मिलने के बाद होगा कि अरे कि अरे कि कहां के मेरा भाई कि पेरी जुबान में बोलू भाई कि तेरे दिल में क्या चल रहा है कि जब तू अकेला था तब आशो की था आखों में आशों का सिस्टम ही नहीं था अचल से मेरे चक्कर में पड़ा है तो दुखी दुख है प्ष। देख भाई जब रिष्टा जिन्दीगी में आता है तो साथ आखों में आशों और दिल में दर्द लेकर आता है देशों से कितना सुख मिलता है बहुत सुख दिया है गाइतरी देवी ने मुझे अरे इतना सुख कि मैं छुपकर रोया था काइतरी देवी अरे जो आरे इतनी संदिल है जो दो बेकसूर मासूम बच्चों को पैदा करके फैक सकती है और फिर कहती है कि बच्चे मरे हुए पैदा हुए थे उससे ममता की उमीद हम भले जिन्दा हैं भाई मगर वो रिष्टा 24 साल पहले मर चुका है मर चुका है मर चुका है पर वो जिन्दा है इसलिए अपन भी जिन्दा है सुरी भाई लगता है यह भी हमारी तरह किसी को सुन मेरे भाई सुन मेरे भाई सुन मेरे जिन्दा है सुन मेरे पाई सुन मेरे जिन्दा है दोलत के हैं रिष्टे सभी आज कल है एय यार सुन तू वक्त के साथ चल मतलब के बिन यहां किसका कौन है तौलत के हैं रिष्टे सभी आज कल एय यार सुन तू वक्त के साथ चल मतलब के बिन यहां किसका कौन है हर हाल में तुझ को है जिन जिने कुछ गम न कर दुनिया के ऐसे तैसे सुन मेरे भाई सुन मेरे भाई अर दुनिया तुझे ठुक राएकर परवा न कर दुनिया के ऐसे तैसे सुन मेरे भाई सुन मेरे भाई दुनिया तुझे ठुक राएकर परवा न कर दुनिया के ऐसे तैसे वाह आवाज तो मर्दों जैसे निकाल लेते हो पर तुम्हारी नमारदान के किसे अब अख़वारों में भी छपने लगे हैं खलीफे समझते हैं अपने आपको शहर का और तुम लोगों से एक औरत का शिकार नहीं हो पाया नहीं जाने हम औरत किस मिंटी के बनी आगाल भाई भाई मत बोल नहीं भाई नहीं मत निकाल अपने मूँ से यह अलफाज खून खौल लुटता मेरा खून खराबा कर गुजरने को दिल करता है वहां चार-चार मेरे भाई चेल में कैद हैं वहां वो तडप रहे हैं और यहां मैं छट पटा रहा हूं इतना बेबस आकाल पहले कभी नहीं था हम आपके नाराजगी समझता है अगाल गनी मत समझो के तुम अभी मेरा गुस्सा नहीं जानते जिस दिन मेरा दिमाग फिर गया न वो जो करोणों रुपया तुम लोगों ने मेरा हसम किया है एक में हाथ जाल कर अंतुरिया समेथ निकालनोंगा सिर्फ एक रुकावट है एक और वो है गाहितरी देवी यह रुकावट हट जाय तो समझो तुम्हारे चारों भाहिया बाहर यूँ तो मैं अच्छी तरह से जानता हूं सुदर्शन से न के गाहितरी देवी की मौत के बाद और मेरे भाईयों की रहाई से पहले तुम चीफ मिनिश्टर बन जाओगे वैसे भी तुम उस गद्दी पर बैठने के लिए कुछ जरूर से ज्यादा मचल रहे हो और मुझे परवा नहीं मुझे सिर्फ अपने भाई चाहिए वैसे मेरे आदमी ने अपनी रिवालवर में गाहितरी देवी के नाम की माउत भरली है तू भी अपन जैसा हो गया सारा रिष्टों का ऐसास मुझ में जगा कर खुदार कर सो गया चलो अपनी दुनिया में लोड़ चलते हैं वह ना कोई गम ना कोई रिष्टे ना कोई माँ सिर्फ सुक है सुक है सुक और तरी दुनिया में सुर्फ तोग तोग और तोग और तोग अबे बोले तो शरा पीटे सो गया और वसानी निकल गया आपने पुराने दंदे में जा लिया उसे भाई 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 बाइ かったं मेकें बाट के बाइ करें भाई भाई तक नुआ सकी देड है करें में एकें हो दूआ भाई बाई रुक जा बाई बाई रुक जा बाई अब दुबारा ध्यान से सुनो कल तुम्हे मंतर गाहितरी रेवी का कतल करना ही करना है बाई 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 रेवी करना ही बाई भाई बाई झरीव प्रीव कर भचल फार वे ड लो दो तार लो ठार लोल गजा आजह आजए झा आजह वार ते पीडिवें कर वहां हुआगयों घुछ आजए झाली ंजह चे वार वेंगे लोगता हुआर अजएगे दू़र्ण झाल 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 करता है जितना तू अपने भाईयों से करता था वो भी यहीं कहीं चुपा हुआ है अपने भाईयों की मौत का हिसाब ले ले परद्धिस के आगे इसके भाई की लाश करता हुआ है जब तक तेरा भाई नहीं मिल जाता तू कोई होश्यारी नहीं करेगा और ना तरी मा जो मेरे कब्जे में है उसे खत्म कर डालूगा कहा है तेरा भाई हुआ कर दो फचाँ उले बाई अ, अचिना में चल्दे, माफ करना ऊचिना में बोल्क आड़तराईड़! जए तलुँ एकुंस ही एक नए लगज एकुण हे लगाई बढ़ ही जए खुशए खुशए करे लगाई लाओ इसे भी स्केमा के पास तुर्णा, आपुर्णा, जि मैं र तुर्णा, दिर्णा, पास बॉॉॉॉ लाओ चलो! षाल प्रभाओ अँडाओ हुई हुई रवा, हुई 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 форм कर दो कर दो अजय लोग्ल जखज़ झाली渋ड थांग जोग्लय ज। जोग्लय जूए गुआञ हैं जोग्ल Crud झाल, झाल, झाल आहां ना मुन्ना ना जादा होश्यारी नहीं शांती शांती शराफत से अपनी माता जी को मेरे हवाले कर दो वरना ये जौनी तेरी और तेरे भाई की माशूका का क्या हाशर करेगा तू जानता है आये आये भूत पूर्व मुख्य मंत्री जी आये सुदर्शन सिना अगर मेरी मौत से तुमें फाइदा है तो ठीक है इन बच्चों को इधर भेज दो ये तो दुनिया का बहुत पुराना असूल है मुख्य मंत्री जी इसाथ दे उसाथ ले करेंगे की बच्चों की ऑने मीध्य मिननस्न कीओ ॉप्य मंत्वाब कि आये ये टीक है की इसाथ खभावरे ये सम entry प्रॉब भूड़ու टॉब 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 टॉ़ टॉब झाली पेटे जान, पेटे जान, पपड़ी देझा तो तबी गाली लेता मा, मुझे एक बाद समझ मनी आए क्या? देखिया, हम दोनों जुड़ुए, हमारे बच्चे जुड़ुए कोले के बच्चे बिलकुल भोले पे गए राम और शाम की तरह हमारी बच्चे आप बिलकुल हम पर गई है सिता और गीटा की तरह लेकिन हम दोनों में इतना फर्क क्यों है क्योंकि मैं में आइटम हुआ हूं और आप किफ्ट अच्छा क्वाल गेट और चोटा पैकिकर पाइडा पो वे ये यूर्भा! लाइन मार ले रे बाबा लाइन मार ले तुझको जो पसंद हो उस पे दिल्य हार ले चार दिन की है जिन्दगानी मसचानी ये जवानी है दिवानी इस प्यार में गुजार ले लाइन मार ले रे बाबा लाइन मार ले तुझको जो पसंद हो उस पे दिल्य हार ले चार दिन की है जिन्दगानी मसचानी ये जवानी है दिवानी इस से प्यार में गुजार ले लाइन मार ले रे बाबा लाइन मार ले बबब बब खाई पाई ये बस में बस में रिक्षा में रिक्षा में कार में बस में रिक्षा में कार में क्लब सिनेमा होटल पी अभार में कली में महले में चाप में बादार में सूल में तॉलेज में शादी त्योहार में जिसको जहां मौका मिले और जिसको जहां मौका मिले मारे वही लाइन लाइन हो जुक लिया तो कहें यू आर माइन चार दिन की है जिन्दगानी मासे तानी ये जवानी है दिवानी इससे प्यार में गुजार ले लैम वारे हेपाली लैम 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 वारे हेळे इदेल साट इदोक इरी गरान इरी गरान???? पब में इसको में आफिस में पार्क में खुली सड़क पे हर एक दुठान में खुली सड़क पे हर एक दुठान में पूढे जवान यहां लाइन सभी मारते फैशन है अब यह सारे हिंदुस्तान में हर जगा लाइन का ही चकर है यारो डरो नहीं दुनिया उसे खुल के लाइन मारो चार दिन की है जिन्दगानी मसतानी यह जवानी है तिवानी इस से प्यार में गुजार ले लाइन मार ले बाबा लाइन मारो अर चट मंगनी पक प्याह देख तू जल्दी कर ले यारा परना कुडिया होंगी नाव को ग्यारा और लग जाने ते तीन सदो की भारा अहां कुडियों को देख ते रहना आखों को शेक ते रहना दिल अपना फेक ते रहना मेरा इतना है पहना चट मंगनी पक प्याह देख तू जल्दी कर ले यारा परना कुडिया होंगी नाव को ग्यारा पर लग जाने ते तीन सदो की भारा अहां कुडियों को देख ते रहना आखों को शेक ते रहना दिल अपना देख ते रहना मेरा इतना है पहना अर चट मंगनी पक प्याह देख तू जल्दी कर ले यारा परना कुडिया होंगी नाव को ग्यारा और लग जाने ते तीन सदो की भारा अहां कुडियों को देख ते रहना आखों को शेक ते रहना दिल अपना फेक ते रहना मेरा इतना है पहना चट मंगनी पक प्याह देख तू जल्दी कर ले यारा परना कुडिया होंगी नाव को ग्यारा पर लग जाने ते तीन सदो की भारा अहां कुडियों को देख ते रहना आखों को शेक ते रहना तिल अपना देख ते रहना मेरा इतना है पहना मेरा इतना है पहना झाल झाल